संतान की लंबी आयु के लिए किए जाने वाले व्रत अहोई अष्टमी की संपूर्ण पूजा विधि इस वीडियो में जानेंगे और नियम भी आप सभी को इसमें विदित होंगे, तो ध्यान से सुनिएगा, अंत तक बने रहिएगा। आप सभी को आवश्यक रूप से जहां पर भी आप पूजा स्थल रखेंगे, घर के मंदिर के पास ही, वहां हल्दी कुमकुम आप सभी जरूर से रखिएगा, थोड़ा सा शुभ माना जाता है। बाजार में मिलने वाला इस तरह का पोस्टर या दीवार के सहारे ही प्राचीनतम समय में गेरू से लीप कर जो है अहोई मैया बनाई जाती थी और गणेश जी महाराज का भी विधान है पूजन का, तो आप सभी उन्हें रख लीजिएगा। आप दो घड़ जो है इस तरह से तांबे के भी रख सकते हैं, जो करवा में आपने पूजन में लिए हैं चौथ व्रत में, या आप मिट्टी के नए ला सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। पहले से इस्तेमाल किए गए जो घड़े हैं वह भी काम में लिए जा सकते हैं। दो घड़ काम में लिए जाते हैं तो आप सभी को या तो इनमें जल भर लेना है दोनों में, या आप सभी जो है विशेष तौर पर इनमें गेहूं भी भर सकते हैं। कई लोग एक में जल एक में गेहूं भरते हैं, वह आप कर सकते हैं। इनके कंठ पर मौली बांध लीजिए, दोनों में हल्दी कुमकुम का स्वास्तिक बना लीजिए एक एक। अब यह घर जो है जहां पर आप पूजन करेंगे वहीं पर यह रखे हुए होनी चाहिए। छोटी दिवाली की सुबह इन्हें हटाया जाता है और इन्हें घर पर छिड़काव किया जाता है और बच्चे के सुख समृद्धि निरोगी काया के लिए उन्हें स्नान किया जाता है। तो आप सभी को चौबीस अक्टूबर को यह पूजा करनी है और इन दो घड़ों का इस्तेमाल सुंदर स्वरूप में करना है। चाहे तो थोड़ा थोड़ा इनमें गंगा जल डाल दे ताकि यह पूर्ण रूप से कभी खराब ना हो और यह और अधिक शुभता के रूप में जाने जाए। तो आप सभी को इस तरह से दो घड़ रखनी है। साथ ही पूजा सामग्री सामान्य स्वरूप में होती है, आप जो पुए होते हैं वह बना सकते हैं और जो है आप पुआ पूड़ी जो भी अपनी इच्छा अनुसार अपने परिवार की रीति अनुसार बनाना चाहते हैं वह बना लीजिए। नहीं तो इस दिन जो है खीर या आप जो पुआ पूड़ी बनाते हैं वह पकवान भी आप ले सकते हैं। माता रानी के दाहिनी तरफ आप सभी इन दो घड़ को स्थापित कर लीजिए। प्रभु के नाम मंत्र का ज़्यादा से ज़्यादा सुमिरन करें और इस दिन अपने सास के लिए आवश्यक रूप से एक साड़ी या जो सूट वगैरह वह पहनती हैं तो वह आप सभी रख लीजिए। गुरुवार का दिन होने के कारण एक दिन पहले ही बाल इत्यादि धो लीजिएगा। बाल ना धोएं गुरुवार के दिन, अगर बहुत आवश्यक है तभी आप सभी बाल धोइएगा, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। पैंट शर्ट का कपड़ा आप अपने जो है सास और ससुर जो है उनके लिए, ससुर जी के लिए पैंट शर्ट और सास के लिए साड़ी ले सकते हैं। कुछ रुपए उसमें रख लीजिए, चाहें तो आप सभी दक्षिणा इत्यादि भी के साथ साथ आप सुहाग की सामग्री भी रख लीजिएगा। तो जिस स्थल पर भी बैठे कोई भी एक ज़मीन पर आप गेहूं इत्यादि रखकर भी कई लोग सीधे धरती पर भी पूजन करते हैं। अपना अपना क्षेत्र अनुसार कार्य है, थोड़ा बदलाव तो होती ही है चीज़ें। अब पोस्टर में गणेश जी महाराज विराजमान है तो उस उनकी पूजा कर लीजिए। मेरे पोस्टर में गणेश जी विराजमान नहीं है, इस कारण से मैंने गणेश जी महाराज लिए हैं। तो आपकी इच्छा शक्ति सामर्थ्य है, आप किस स्वरूप में इन्हें करना चाहते हैं पूजन। इस पूजा में अपने बच्चों को जरूर से सम्मिलित करें, बहुत सुखद परिणाम इसके मिलते हैं क्योंकि यह व्रत बच्चों के जो है लिए ही किया जाता है और यह व्रत निर्जल किया जाता है, अर्थात इसमें पानी नहीं पिया जाता है। अगर क्षमता नहीं है तो सरगी ले सकते हैं, चार बजे से पहले पहले आप चाय पानी पी लीजिएगा, उसके बाद जो है आप ना करें। शारीरिक क्षमता नहीं रहती है तो आप सभी जो है आप पूजा इत्यादि के बाद, कथा सुनने के बाद एक बार चाय या पानी पी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तारों को अर्घ देकर अर्थात चंद्रमा को अर्घ देकर आपको अपना व्रत खोल लेना चाहिए। अपने बच्चों के हाथ से आप सभी पानी पिए, उनके हाथ से ही कथा सुनाएं। गुरुवार का दिन होने के कारण आप अपने बच्चों को आवश्यक रूप से जो है कोई ना कोई वस्तु दान कराएं। दो घड़ एक के ऊपर एक इस तरह से रखनी है और दाहिनी तरफ रखनी है। उस घड़ के ऊपर कोई भी एक मिट्टी का बर्तन या तांबे का कटोरी कोई भी रख लीजिए, उसमें फल या गेहूं, मीठा इत्यादि आप रख लीजिए। गणेश जी महाराज को थोड़ा गेहूं का आसन देकर हमने विराजमान कर लिया है। सबसे पहले गेहूं का आसन देकर दीपक को प्रज्वलित कर लिया है। इस तरह से यह पूजा शुरू की जाती है। बाजार से लाई हुई सभी चीज़ों में जल के छींटे दें। चाहे तो अपने दाहिने हाथ में थोड़ा गेहूं लेकर नाम गोत्र बोलकर संकल्प भी ले सकते हैं। सभी देवी देवता जो विराजमान हैं उन पर रोली, चंदन, मोली, अक्षत समर्पित करेंगे। सबसे पहले गणेश जी को करेंगे, उसके बाद अन्य देवताओं पर समर्पित करेंगे। साथ के साथ जो दीपक है उसमें भी हम सभी रोली, चंदन, मोली समर्पित करेंगे। आठ टिक्की आप सभी जो है घड़ में लगा सकते हैं, दो घड़ में। यह बहुत जो है इस व्रत का नियम माना जाता है। जैसा कि इस दिन अगर आप प्रथम बार व्रत पूजा करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। पुत्र हो या पुत्री सभी के लिए यह उपवास करना शुभ माना जाता है। पुष्प इत्यादि समर्पित करेंगे, वस्त्र रूपी कलावा समर्पित करेंगे गणेश जी महाराज और सभी देवी देवताओं पर। यह व्रत निसंतान दंपति करते हैं तो संतान की प्राप्ति होती है और संतान है तो उनकी लंबी आयु के लिए यह उपवास किया जाता है। तो आप सभी विधि विधान से गणेश जी का पूजन, दुर्वा इत्यादि समर्पित करना, यज्ञोपवीत सुपारी इत्यादि समर्पित करें और पोस्टर में विराजमान जितने भी पूजनीय जन हैं उन पर भी रोली चंदन मोली समर्पित करने का प्रयत्न करें। हालांकि यह पूजा शाम के समय ही सुनी जाती है। राहु काल का समय पूजा का शुभ मुहूर्त मैंने पहले ही बता दिया है। अगर आपके पास जो श्याऊ माता की माला है वह जो चांदी की होती है वह अगर आप सभी इस स्थल पर रखते हैं तो और ही बढ़िया है। मेरे पास नहीं है तो मैं जो है यहाँ पर नहीं रख पा रही हूँ। इस तरह से आप सभी जो है अपने पूजा विधान को करें। श्याऊ माता की जो माला है वह कितने दिन तक पहनी जाती है, आपके प्रश्न आते हैं। आप सिर्फ इस समय श्याऊ माता की जो माला है उस पर रोली चंदन मोली समर्पित करने के बाद सिर्फ पूरे दिन भर में पहन सकते हैं। जब तक आप तारों को अर्घ देंगे तब तक पहने, नहीं तो छोटी दिवाली तक इसे पहनने का प्रावधान है, परंतु ऐसी स्थिति नहीं है तो आप सिर्फ जो है उस दिन पूरे दिन भर में पढ़ें, शाम तक पहने कहने का अर्थ है, और जो है दूसरे दिन उतार कर दो घड़ के ऊपर ही टांग दीजिएगा, ठीक है। इस जल को बहुत श्रेष्ठ माना जाता है। यहीं पर जो है दीपावली की पूजा करने का प्रावधान है। पुआ पूड़ी या जो आपने खीर वगैरह बनाई है माता के लिए भोग लगाने के लिए तो आप वह भोग लगाएं। साथ ही मौसमी फल, सिंघाड़े इत्यादि, खीरा इत्यादि भोग लगाएं। अभी मेरे पास घर पर जो था जैसा था मैंने आपको करके दिखा दिया। आप आशा है उम्मीद है समझेंगे। दक्षिणा यह दान के लिए बाद में दे दीजिएगा, जो चीज़ हम नहीं ला पाए हैं उसकी क्षतिपूर्ति के लिए हम रखते हैं। बाद में अपने बच्चे का स्पर्श कराकर इसे दान दे सकते हैं।
या जिनके हाथ से आप कथा सुनेंगे उन्हें यह गेहूं, यहाँ पर गेहूं की कटोरी आप रख सकते हैं। यह गेहूं और यह दक्षिणा आप उन्हें भी दान में दे सकते हैं। यह मैं प्रतीकात्मक रूप से आपको जो धागा है वह रखने का बता रही हूँ। इस तरह से आप सभी को घड़ के ऊपर जो माला है वह रख लेनी चाहिए। इस तरह से यह पूजा विधान होता है। अब जानते हैं सास का जो कैसे साड़ी को, पैंट शर्ट को जो ससुर जी के लिए है उसे कल्पना होता है। इस पर रोली चंदन मोली अक्षत समर्पित करें। अपने हाथ पे 3 बार जल लेकर आप सभी इसके ऊपर घुमाकर अपनी सास को इसे प्रणाम कर कर आप दे दीजिएगा। इसके साथ ही अब भोजन भी उनके लिए या वह जो मनपसंद उनकी मिठाई जो उन्हें प्रिय है, उनकी सुहाग की सामग्री इत्यादि उन्हें आप दे दीजिएगा। ठीक है, इस तरह से यह सास के लिए कल्पना कहा जाता है। पूरी जानकारी मैंने आपको देने का प्रयत्न किया। शाम को जब चंद्र देवता उदित हो तो उन्हें आप अर्घ दे दीजिएगा। अंत में एक हम कपूर या एक दूसरा दीपक लगा लेंगे, उससे विधि विधान से आरती कर लेंगे। कई लोग जो है सिर्फ एक ही दीपक लगाते हैं, उससे भी आरती कर लेते हैं। सबकी अपनी मान्यता है, सभी सही है, सभी बढ़िया है और सबसे श्रेष्ठ है। यह व्रत की कथा आप अंत में 8 गेहूं के दाने अपने हाथ में लेकर अहोई अष्टमी व्रत और गणेश जी की कथा सुने। भूल चूक के लिए क्षमा प्रार्थी हो और उन 8 गेहूं के दानों को अपने साड़ी या सूट के पल्लू में बांध लीजिए। जब चंद्र देवता को अर्घ देंगे तो उन्हीं के सहारे आप अर्घ दे दीजिएगा, अर्थात जल चढ़ाइएगा तारों को। इस तरह से यह पूजा विधान करने का नियम है। इस दिन यह विशेष नियम लिया जाता है कि कोई भी हमें सब्जी काटना, खेत खोदना, पेड़ काटना इत्यादि पूर्ण रूप से वर्जित होता है। यह हमारे व्रत को खंडित करता है। इस दिन चुगली, चाटी सभी चीज़ें, इन चीज़ें जो वर्जित कही गई हैं उन्हें करने से बचिएगा। यह व्रत अपने आप में संतान की लंबी आयु के लिए, धन संपदा, रोग, कर्ज इत्यादि मुक्ति के लिए जाना जाता है। इस तरह से अहोई अष्टमी व्रत का यह संपूर्ण विधान है जो सरलतम तरीके से मैंने आपको बताया। जय माता दी, हर हर महादेव।